Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरे चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट दो सौ तिरासी यानी 283, जिसमें हम देखेंगे संस्कृत के आचार्य मम्मट। ठीक है, आचार्य मम्मट के संबंध में प्रश्न है, ध्यान दें। काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ के प्रणेता कौन है? ऑप्शन डी। उत्तर क्या सही है? ऑप्शन डी मम्मट। आचार्य मम्मट की रचना है काव्य प्रकाश। ठीक है, देखें प्रश्न की व्याख्या, गौर करेंगे दोस्तों। काव्य प्रकाश, काव्य प्रकाश जिसमें दस उल्लास हैं। कितने? दस उल्लास हैं। ठीक, काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ के प्रणेता कौन? प्रणेता आचार्य मम्मट हैं, आचार्य मम्मट। जबकि भामे, भामे ने काव्य अलंकार ग्रंथ की रचना की है। ठीक है, काव्य अलंकार किसका ग्रंथ है? भामे का। काव्य प्रकाश किसका ग्रंथ है? आचार्य मम्मट का। ठीक है, अब बात करते हैं आचार्य विश्वनाथ की। किसकी? आचार्य विश्वनाथ की। आचार्य विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण, साहित्य दर्पण जो कि दस परिच्छेदों में है। कितने? दस परिच्छेदों में इस ग्रंथ की रचना की है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रंथ है। ठीक है, साहित्य दर्पण, साथ ही साथ काव्य प्रकाश और काव्य अलंकार। ठीक है, तो ध्यान से सुनेंगे दोस्तों। आचार्य विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण जो कि दस परिच्छेदों में है, इस ग्रंथ की रचना की है। काव्य अलंकार, काव्य अलंकार भामे को अमरता प्रदान करने वाला ग्रंथ है। ठीक है, जिस ग्रंथ से आचार्य भामे को अमरता प्राप्त हुई वह ग्रंथ है काव्य अलंकार। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, यहाँ प्रश्न है काव्य प्रकाश नामक ग्रंथ के प्रणेता कौन है? तो ऑप्शन डी आचार्य मम्मट, ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों। तद दोषौ शब्दार्थौ सगुणावन अलंकृति पुनः क्यापि। ठीक है, फिर से सुने, तद दोषौ शब्दार्थौ सगुणावन अलंकृति पुनः क्वापि, यह किसका काव्य लक्षण है? ठीक है, तो ऑप्शन सी आचार्य मम्मट का। ठीक, तो आचार्य मम्मट के अनुसार व्याख्या देखें। आचार्य मम्मट के अनुसार काव्य लक्षण है क्या? तद दोषौ शब्दार्थौ सगुणा वन अलंकृति पुनः क्वापि। ठीक है, पुनः क्वापि। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये किसका काव्य लक्षण है? आचार्य मम्मट का।
दोस्तों हमारे अगले आचार्य हैं कौन? आचार्य विश्वनाथ। आचार्य विश्वनाथ, ठीक है, ध्यान रहे। देखते हैं क्या है प्रश्न इनके संबंध में, तो ध्यान दें। वाक्यम रसात्मक काव्यम, वाक्यम रसात्मक काव्यम, यह उक्ति किस लेखक की है? तो ऑप्शन बी आचार्य विश्वनाथ की। ठीक है, आचार्य विश्वनाथ की उक्ति है वाक्यम रसात्मक काव्यम। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर है। गौर करेंगे दोस्तों व्याख्या पर। साहित्य दर्पणकार, साहित्य दर्पणकार क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि साहित्य दर्पण एक ग्रंथ है, किसका? आचार्य विश्वनाथ का। ठीक है, तो ध्यान दें, साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ ने काव्य लक्षण को परिभाषित करते हुए वाक्यम रसात्मक काव्यम, वाक्यम रसात्मक काव्यम कहा है। ठीक है, पंक्ति याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक, फिर है रस गंगाधर कार, रस गंगाधर कार। दोस्तों जब किसी रचना के नाम के आगे कार लगा हो तो इसका मतलब वह वह रचना के रचयिता के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान दें, रस गंगाधर एक ग्रंथ है। ठीक है, जिस किसकी रचना है? जो पंडित राज जगन्नाथ की। किसकी? पंडित राज जगन्नाथ की। ठीक, तो ध्यान दें, रस गंगाधर कार पंडित राज जगन्नाथ, इन्होंने काव्य के विषय में कहा है। क्या कहा है? ध्यान से सुने। रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम। जबकि आचार्य वामन ने काव्य लक्षण को परिभाषित करते हुए कहा, क्या कहा? रीतिर आत्मा काव्यस्य, रीति आ, रीतिर आत्मा काव्यस्य। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान दें फिर से, वाक्यम रसात्मक काव्यम किसका है ये कथन या उक्ति? तो ध्यान रहे साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ की। फिर है रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, यह उक्ति किसकी है? तो ये दोस्तों पंडित राज जगन्नाथ की उक्ति है। ठीक है, और इनकी रचना है रस गंगाधर। ठीक, वहीं एक पंक्ति और है, रीतिर आत्मा काव्यस्य, रीतिर आत्मा काव्यस्य, ये किसकी उक्ति है? तो ध्यान रखें दोस्तों आचार्य वामन की। और ये तीनों की तीनों ही उक्तियां ध्यान रहे काव्य लक्षण के संबंध में है। किसके संबंध में? काव्य लक्षण के संबंध में। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, गौर करें, वाक्यम रसात्मक काव्यम, वाक्यम रसात्मक काव्यम किसका कथन है? तो दोस्तों ऑप्शन ए आचार्य विश्वनाथ का, आचार्य विश्वनाथ का कथन है वाक्यम रसात्मक काव्यम। ठीक है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, गौर करेंगे दोस्तों, रसई वै सह, रसई, रसई नहीं रसौ वै सह, ठीक है, इसको अपनी परिचर्चा में किस आचार्य ने सम्मिलित किया है? ठीक है, रसौ या रसई वही सहा, ठीक है, रसौ है जहां तक, ठीक, तो ध्यान दें ऑप्शन बी आचार्य विश्वनाथ ने, आचार्य विश्वनाथ ने अपनी परिचर्चा में, ठीक है, इसको सम्मिलित किया है, किसे? रसौ वही सह को। ऑप्शन बी सही उत्तर है। देखते हैं प्र-, प्रश्न की व्याख्या, ध्यान दें दोस्तों, गौर करेंगे जरा व्याख्या पर। रसौ वही सह, रसोई, रसौ वही सह, वही पढ़ेंगे इसको, ठीक है। इसको अपनी परिचर्चा में आचार्य विश्वनाथ ने सम्मिलित किया है। फिर है तैत्तिरीय उपनिषद, यहाँ उपनिषद की बात हो रही है तो ध्यान दें, तैत्तिरीय उपनिषद में रस का वर्णन इस प्रकार है, जैसे रसौ वै सह रसम हयो वायम लब्धवान नंदी, ठीक है, लब्धवा नंदी भवती, ठीक है, एक बार फिर से सुनेंगे, रसो वै सह रसम होय, होय वाम, ठीक है, हियो, हिये वाम, इसे हिये वाम पढ़े, ठीक है, हिये वायम, ठीक, लब्धान लब्धा नंदी भवती, ठीक, अर्थात रसहा रस वह ईश्वरीय अनुभूति है। ध्यान से सुनेंगे तब यह समझ में आएगी पंक्ति। रस वह अनुभूति है जिसे प्राप्त करके आत्मा आनंदित हो जाती है, ठीक है। रस कैसी अनुभूति है? तो रस वह ईश्वरीय अनुभूति है जिसे प्राप्त करके आत्मा कैसी हो उठती है? आनंदित हो जाती है, ठीक। साहित्य शास्त्र में रस के विषय में, किसके? रस के विषय में यह कथन भरत मुनि एवं आचार्य विश्वनाथ का है। तो किसका कथन है ये? आचार्य भरत मुनि और आचार्य विश्वनाथ का कथन है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, भारतीय साहित्य शास्त्र में, किसमें? भारतीय साहित्य शास्त्र में काव्य का मूल, काव्य का मूल प्रयोजन इसी रस रूप आनंद की प्राप्ति है। ठीक है, तो भारतीय साहित्य शास्त्र की अगर बात करें तो इसमें जो काव्य का मूल प्रयोजन है दोस्तों, वह इसी रस रूप आनंद की प्राप्ति है। रस रूप आनंद क्या, अभी हमने पढ़ा, रस वह ईश्वरीय अनुभूति है जिसे प्राप्त करके आत्मा क्या हो जाती है, आनंदित हो उठती है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, एक बार फिर से सुने पंक्ति, रसौ वै सह रसम ये वायम लब्धा लब्धवा नंदी, लब्धवा नंदी भवती। ठीक है, संस्कृत की पंक्ति है, बोलने में थोड़ी सी समस्या हो रही है लेकिन आप समझ लें। ठीक है, तो अर्थ मैंने भी समझा दिया है, चाहे तो आप वीडियो रिपीट करके देख लें। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे। रसापकर्षकः दोषः, यह उक्ति किस आचार्य की है? क्या उक्ति है, ध्यान से सुने। रसापकर्षः, रसापकर्षका दोषः। ठीक है, तो यह उक्ति ऑप्शन बी आचार्य विश्वनाथ की है। किसकी? आचार्य विश्वनाथ की। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, तो जरा ध्यान दे दोस्तों। तो दोस्तों व्याख्या पर ध्यान दें। आचार्य विश्वनाथ, आचार्य विश्वनाथ अपने ग्रंथ साहित्य दर्पण में दोष के लक्षण का वर्णन करते हुए, किसका? दोष के लक्षण का वर्णन, गुण और दोष होते हैं, होते हैं ना, तो उसी में से दोष का वर्णन करते हुए, ठीक है, तो कहते हैं कि रसापकर्षका दोषः, रसापकर्षकः दोषः अर्थात रस का अपकर्ष, रस का अपकर्ष करने वाले कारक क्या होते हैं? तो दोष होते हैं। ठीक है, रस का अपकर्ष करने वाले कारक दोष कहलाते हैं। ठीक, रस को साहित्य की आत्मा मानने वाले, रस को साहित्य की आत्मा मानने वाले विश्वनाथ, आचार्य विश्वनाथ प्रथम संस्कृत आचार्य थे। ठीक है, तो प्रथम संस्कृत के आचार्य थे आचार्य विश्वनाथ, जिन्होंने रस को साहित्य की आत्मा माना। ठीक, ध्यान दें व्याख्या पर। साहित्य दर्पण में, साहित्य दर्पण में उनका सूत्र, उनका सूत्र वाक्य रसात्मकम वाक्यम काव्यम। क्या है सूत्र वाक्य? रसात्मकम वाक्यम काव्यम। ठीक है, आज भी साहित्य का मूल माना जाता है, आज भी साहित्य का मूल माना जाता है और बार-बार उद्धृत भी किया जाता है। इसीलिए यह सूत्र, यह सूत्र वाक्य आचार्य विश्वनाथ का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या? रसात्मक, रस, रसात्मकम वाक्यम काव्यम। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है व्याख्या।
अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, क्या है यहाँ पर एक परिभाषा है, तो जरा ध्यान से सुने। सत्य अर्थे पृथगर्थाया, सत्य अर्थे पृथगर्थाया स्वर व्यंजन व्यंजनम सहते, स्वर व्यंजनम सहते क्रमेण तेनै वावृत्ति यमकम, तेन, तेनै, तेनै वावृत्ति यमकम विनिगद्यते। ठीक है, यमक की यह परिभाषा किस आचार्य ने दी है? तो ऑप्शन बी आचार्य विश्वनाथ ने। आचार्य विश्वनाथ ने यमक अलंकार संबंधी परिभाषा दी है। क्या दी है? सत्य अर्थे पृथगर्थाया, सत्य अर्थे पृथगर्थाया स्वर व्यंजनम सहते क्रम, क्रमेण तनैवावृत्ति यमकम विनिगद्यते। ठीक है, तो ये परिभाषा है यमक के संबंध में किसकी? आचार्य विश्वनाथ की। याद रखेंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर है। व्याख्या पर ध्यान देंगे दोस्तों। साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ ने यमक अलंकार को परिभाषित करते हुए कहा है कि अलग-अलग अर्थों वाले सार्थक स्वर, स्वर व्यंजन, ध्यान से सुने, अलग-अलग अर्थों वाले सार्थक, सार्थक शब्द पर ध्यान देना दोस्तों, ठीक है, तो अलग-अलग अर्थों वाले सार्थक स्वर व्यंजन समुदाय की उसी क्रम में आवृत्ति होने को, समुदाय की किस, कौन से समुदाय की? सार्थक स्वर व्यंजन समुदाय की, ठीक है, आवृत्ति उसी क्रम में आवृत्ति होने को यमक अलंकार कहते हैं। ठीक है, तो ये परिभाषा किसने दी है? आचार्य विश्वनाथ ने। ठीक है, इसीलिए उन्होंने कहा संस्कृत में सत्य अर्थे पृथगर्थाया स्वर व्यंजनम सहते क्रमेण तनई आवृत्ति यमकम विनिगद्यते। ठीक है, तो ये परिभाषा आचार्य विश्वनाथ की है। ठीक, इसका तात्पर्य यह है कि जिस स्वर व्यंजन समुदाय की आवृत्ति हो उसका कोई एक अंश अथवा समूचा अंश यदि निरर्थक हो तो कोई आपत्ति नहीं है। ठीक है, क्या तात्पर्य है पंक्ति का? पंक्ति का तात्पर्य है कि जिस स्वर व्यंजन समुदाय की आवृत्ति हो, ठीक है, आवृत्ति शब्द पर ध्यान दें, उसका कोई एक अंश अथवा समूचा अंश यदि निरर्थक हो तो कोई आपत्ति नहीं है, परंतु यदि उस समुदाय का कोई अंश उस समुदाय का कोई अंश या सर्वांश सार्थक है तो आवृत यानी दोहराया गया। आवृत का क्या अर्थ होता है? दोहराया गया। ठीक, अंश अवश्य ही भिन्न अर्थ वाला होना चाहिए। ठीक है, एक बार फिर से सुने क्या कह रहे हैं। इसका तात्पर्य यह है कि जिस स्वर व्यंजन समुदाय की आवृत्ति हो उसका कोई एक अंश अथवा समूचा अंश यदि निरर्थक हो, कैसा? निरर्थक हो, तो कोई भी आपत्ति नहीं है, परंतु यदि उस समुदाय का कोई अंश या सर्वांश सार्थक है तो आवृत अंश अवश्य ही भिन्न अर्थ वाला होना चाहिए। ठीक है, ध्यान रखेंगे। समानार्थक शब्दों की आवृत्ति को यमक नहीं माना जाता है। ठीक, देखते हैं आगे प्रश्न की व्याख्या। तो फिर से सुने दोस्तों, एक बार ध्यान देना जरा। समानार्थक शब्दों की, कैसे शब्दों की? समानार्थक शब्दों की आवृत्ति को यमक नहीं माना जाता। शब्दों पर ध्यान देना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। तो यमक किसे नहीं माना जाता? तो समानार्थक शब्दों की आवृत्ति, आवृत्ति को यमक नहीं माना जाता है। इस प्रकार यमक के उदाहरण में, यमक के उदाहरण में देखें, कहीं दोनों पद सार्थक होते हैं, कहीं दोनों पद सार्थक होते हैं। फिर खा है, ये था हमारा का ऑप्शन। फिर एक खा, कहीं दोनों पद कैसे होते हैं? निरर्थक होते हैं। तो यमक के उदाहरण में कहीं दोनों पद सार्थक होते हैं, कहीं दोनों पद निरर्थक होते हैं, और कहीं एक पद सार्थक होता है तथा एक पद निरर्थक होता है। ठीक है, कहीं एक पद सार्थक होता है तथा कहीं एक पद निरर्थक होता है। ठीक, फिर है यमक में आवृत्ति, यमक में आवृत्ति उसी क्रम में होनी चाहिए। यमक में आवृत्ति उसी क्रम में होनी चाहिए जिस क्रम में पूर्ववर्ती पद, पूर्ववर्ती पद प्रयुक्त हुआ है। ठीक है, तो ध्यान रखें, यमक में आवृत्ति उसी क्रम में होनी चाहिए जिस क्रम में पूर्ववर्ती पद, पूर्ववर्ती पद से क्या अभिप्राय है? पहला पद, पिछला पद, ठीक है, आगे वाला, ठीक। फिर उत्तर पद होता है बाद वाला, ठीक है। पद मीन्स एक तरह से शब्द ही, ठीक है। शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तो पद कहलाते हैं। ये प्रश्न भी पूछा जाता है तो ध्यान रखेंगे, ठीक। तो ध्यान रहे, यमक में आवृत्ति उसी क्रम में होनी चाहिए जिस क्रम में पूर्ववर्ती पद प्रयुक्त हुआ है। उदाहरणार्थ, जैसे उदाहरण देखें, नव पलाश पलाश वनम, ध्यान से सुने, नव पलाश पलाश वनम पुरहा स्फुट परा पराग परागत पंकज पंकजम, ठीक है, स्फुट पराग परागत पंकजम, ठीक। तो फिर है मृदुलतान मृदुल मृदुलतान तलता, फिर से सुने, मृदुलता मृदुलतांतम लतांतम लोक वत्स सुरभि सुरभि सुमनो भरे, सुरभि सुरभि सुमनो भरे, ठीक है, ये उदाहरण है, ठीक है। देखते हैं आगे व्याख्या। तो दोस्तों ध्यान दें, यहाँ पर, यहाँ पर खा, का देखें ऑप्शन, ठीक है, का ध्यान दे पंक्ति पर, यहाँ पर दोनों पद सार्थक हैं, जैसे पलाश पलाश, ध्यान से देखें, पलाश पलाश, ये कैसे सार्थक शब्द हैं, ठीक है, सार्थक पद हैं, तथा सुरभिम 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 सुरभिम, ये दोनों ही सार्थक शब्दों के अर्थ में भिन्न हैं। सार्थक शब्द तो हैं लेकिन अर्थ में भिन्न हैं। यहाँ एक पलाश का अर्थ पत्र से है, किससे? पत्र से है, तथा दूसरे पलाश का अर्थ किससे है? वृक्ष विशेष से है, ठीक है। तो एक पलाश का अर्थ है पत्र, दूसरे पलाश का अर्थ है वृक्ष विशेष, ठीक है, वृक्ष, ध्यान रखें। इसी प्रकार एक सुरभि का अर्थ है सुगंधित, ठीक है, और तथा दूसरी सुरभि का अर्थ है वसंत ऋतु, ठीक है। तो ध्यान रहे, एक सुरभि का अर्थ है सुगंधित, दूसरे का अर्थ है, दूसरे यानी सुरभि पद का अर्थ है वसंत ऋतु, ध्यान रखेंगे दोस्तों। ध्यान दे दोस्तों, खा पंक्ति की दे, देखें, इन दोनों पदों में रभींसु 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 लिखा है, ये गलत है, ठीक है। सुरभि सुरभि था, ठीक है, सुरभि सुरभि निरर्थक है, ठीक है। तो ध्यान दें, एक बार पंक्ति फिर से देख लेते हैं दोस्तों। जैसा कि मैं सही समझ रही थी, पंक्ति में एरर है, ये सुरभिम सुरभिम होगा, ठीक है, ये रबींसु कुछ नहीं है, गलत लिखा हुआ है, टाइपिंग एरर है। तो ध्यान दें, इन दोनों पदों में यानी सुरभिम सुरभिम कैसे हैं, निरर्थक है, ठीक है।
एक बार फिर से देखें ऊपर पंक्ति को, ध्यान देना, सुरभीम सुरभीम, ठीक है, सुरभीम सुरभीम ये सार्थक है, लेकिन अगर हम इसे विपरीत करके लिखें, रबिंसु रबिंसु लिखें तो इसका कोई अर्थ नहीं है, ठीक है, यह एक निरर्थक पद है, ठीक है। रबिंसु रबिंसु लिखें तो एक ये पद क्या है, निरर्थक है, इनका कोई अर्थ नहीं निकल रहा, ठीक है। ये कुछ इस तरह से हुआ जैसे हम बोलते हैं रोटी वोटी, रोटी वोटी, तो रोटी का तो अर्थ है लेकिन वोटी का कोई अर्थ नहीं है, समझ रहे हैं बात। तो इसी तरह से सुरभीम का अर्थ तो है लेकिन रबिंसु का कोई अर्थ नहीं है, यह निरर्थक है। ये पंक्ति कुछ इस तरह से है, ठीक। ध्यान दें, कहीं एक पद सार्थक है, दूसरा निरर्थक है, कहीं एक पद सार्थक है, दूसरा पद निरर्थक है। जैसे लतांत लतांत, लतांत लतांत, इसमें दूसरा लतांत शब्द ही सार्थक है, पहले लतांत में लकार मृदुल, ध्यान दें, लकार मृदुल शब्द का अंश है, ठीक है, लकार मृदुल शब्द का अंश है। इसी प्रकार पराग पराग में, किसमें, पराग पराग में बाद वाला पराग शब्द परागत का अंश होने से निरर्थक है, ठीक है। ऐसे ही पराग पराग में बाद वाला पराग शब्द जो है, बाद वाला कौन सा, ये सेकंड, ठीक है, ये शब्द परागत का अंश होने से निरर्थक है, ठीक। अब घा ऑप्शन की पंक्ति देखें, ध्यान दें, उपर्युक्त शब्दों की आवृत्ति एक ही क्रम में हुई है, उपर्युक्त शब्दों की आवृत्ति एक ही क्रम में हुई है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो एक बार फिर से पढ़ते हैं आचार्य विश्वनाथ की परिभाषा को। ध्यान दे दोस्तों, साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ ने यमक अलंकार को परिभाषित करते हुए कहा है कि भिन्न भिन्न अर्थों वाले सार्थक स्वर व्यंजन समुदाय की उसी क्रम में आवृत्ति होने को यमक अलंकार कहते हैं। क्या कहते हैं? यमक अलंकार कहते हैं। तो मुझे लगता है कि अब आपको परिभाषा स्पष्ट रूप से समझ आ गई होगी, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान देंगे दोस्तों, वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य कौन है? तो वक्रोक्ति अलंकार के विरोधी आचार्य हैं ऑप्शन डी आचार्य विश्वनाथ, ठीक है, आचार्य विश्वनाथ वक्रोक्ति अलंकार के विरोधी आचार्य हैं। देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, ध्यान दे दोस्तों।
तो गौर करेंगे व्याख्या पर। वक्रोक्ति अलंकार के विरोधी आचार्य साहित्य दर्पणकार कौन है? विश्वनाथ हैं, आचार्य विश्वनाथ। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखें, ध्यान दें, आचार्य विश्वनाथ संस्कृत काव्य शास्त्र के मर्मज्ञ आचार्य थे। कैसे आचार्य? मर्मज्ञ आचार्य। ठीक है, संस्कृत काव्य शास्त्र के मर्मज्ञ आचार्य आचार्य हैं आचार्य विश्वनाथ। इनका पूरा नाम आचार्य विश्वनाथ महापात्र था। क्या था? आचार्य विश्वनाथ महापात्र। ठीक है, तो आज ये नई बात भी पता चली। तो ध्यान रखें दोस्तों, पुस्तकों में केवल विश्वनाथ ही दिया जाता है। ठीक है, तो इनका पूरा नाम क्या था? आचार्य विश्वनाथ महापात्र। ठीक, इनके पिता का नाम चंद्रशेखर था और पितामह का नाम नारायण दस नारायण दास था। क्या था? नारायण दास था। महापात्र इनकी उपाधि थी। महापात्र क्या थी? इनकी उपाधि। तो ध्यान रखें, पिता का नाम चंद्रशेखर और पितामह का नाम नारायण दास, और महापात्र क्या थी? इनकी उपाधि। ठीक, ये कलिंग के, कलिंग क्या? उड़ीसा का पुराना नाम है कलिंग। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, अशोक के समय की कलिंग विजय की थी ना उन्होंने। ठीक है, तो ध्यान रखें, ये कलिंग के रहने वाले थे। इन्होंने अपने आप को संधि विग्रहिक, संधि विग्रहिक, ये भी एक उपाधि है दोस्तों, संधि संधि विग्रहिक। इतिहास पढ़ेंगे तो आपको उसमें यह शब्द मिलेगा। ठीक है, तो ध्यान रखें, संधि विग्रहिक यानी अष्टादश भाषा वार विलास विलासिनी, अष्टादश भाषा वार विलासिनी भुजंग कहा है। ठीक है, तो ये कलिंग के रहने वाले थे आचार्य विश्वनाथ। इन्होंने अपने आप को यानी स्वयं को ही क्या कहा? संधि विग्रहिक कहा और अष्टादश भाषा वार विलासिनी। ठीक है, अष्टादश भाषा वार वारवी वार विलासिनी, कुछ इसी तरह से है भुजंग। ठीक है, तो ध्यान रखें, ये अलाउद्दीन के शासनकाल में थे। किसके शासनकाल में थे? अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में थे। कौन? आचार्य विश्वनाथ। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी, ध्यान रखें। पद्मावत मूवी देखी हो तो उसमें है अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, उसी की बात हो रही है ये। ठीक, तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।